तो आज मैं बनाने जा रही हूं पेरी-पेरी कोफटे मैंने क्या कर रही हूं यहां पर फ्लेवर्ड वाटर डाल रही हूं इसमें मैंने पानी डाला है पानी में मैंने नमक डाला है और मैंने थोड़ा सा जैफल डाला है फर फ्लेवर के लिए और साथ ही साथ मैं पीस रही धनीया, हरी मिर्च, नमक, थोड़ा सा वेनेगर डारा है और लहसन और जीरा बस बनाया है जिसमें मैंने डाले हैं हरी मिर्च गरम मसाला, जीरा धन्या पाउडर, थोड़ा सा बेसन, हरा धन्या और सॉल्ट और नीम्बू इतनी चीजें डालके मिक्स करके मैंने इसका बना लिया है पेस्ट जैसा तो मैंने इसलिए इसकी वीडियो नहीं बना है क्योंकि आल्रेडी मैं इस चीज की वीडियो आपको सी कबाब में दिखा चुकी हूं तो यह चीज सेम बनेगी बाखी अब हम तया कोफते बना लेंगे और बना कि इसमें हम इसको थोड़ा स्लो कर दीजेगा और यह बस बाइट साइज में आपको लगे तो आप थोड़ा सा वाटर बी ले सकते और ताकि आपके जो कोफते हैं वो फटे नहीं और बहुत ही छोटे-छोटे जादा बड़े नहीं किमा बनाते वक्त मैंने पानी बिलकुल एड नहीं क पास आइस क्रीम निकालने वाला स्कूप हो तो और भी अच्छा है आप उसी के साइस का सारा का सारा लेके बाइट साइट बना के और इस तरह रख सकते हैं इसको हम ऐसे हलका सा हिला लेंगे लेकिन आपको पहले नहीं हिलाना है नहीं तो वह तूट जाएंगे आपको वेट करना है जब यह हलके हलके सिन का कलर जो है थोड़ा सा चेंज होने लगेगा आपको दिखेगा तब आप इनको आप हलका सा हिला लेंगे यह देखिए इध अधर हम चटनी पीस लेंगे इसकी जो मैंने इसका मसाला तयार किया ग्रेवी तरह मुझाएगा तो हम इसमें टाल देंगे सीरा इसको हम इसमें डाल देंगे तेज आच है तो कि यह अलड़ी पके हुआ हैं दो से तीन मिनिट में यह हो जाएंगे अब हम इसमें डाल देंगे यह जो हमने बनाया था झाल झाल प्राघ कुफते जो काफी टेस्टी होते हैं और यमी भी होते हैं तो अगर आपको ही मेरी डिस अच्छी लगे तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शें सब्सक्राइब करिएगा और बिल बटन को भीट कर दीजेगा मिलते हैं फिर नेक्स्ट रेसिपी के साथ तब तक किलिए बाबाई